आएए जानते हैं कि पावर हाउस का रेजिटेशन कैसे करें गैल्वर अजिक्रेशन हब में पावर हाउस रेजिटेशन बटन पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद आपको पावर हाउस रेजिटेशन में जाना है और अपनी सारी डिटेल्स जो जो मांग रहे हैं जैसे कि डिशुटर आइडी, नेम, लेवल, स्टेट, सिटी, स्पॉंसर नेम यह साइचीज यह वहाँ पे आपकी आटमेटिक आएंगी आपको वहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करना है कंफर्म करते ही आपको दो डिटेल मांगी जाएंगे, आउनलाइन या आफ्लाइन तो आपको आफ्लाइन सेलेक्शन करना है आफ्लाइन सेलेक्शन करने के बाद आपको अपने पावर हाउस का एडर्स डालना है जैसे कि मैं यहाँ पर एक address डाल रहा हूँ मैं वहाँ पर pin code भी डालूँगा pin code डालते ही मेरी side details automatic fetch हो जाएंगे उसके बाद आपको CT select करना है pin code डालते ही आपका state अपने आप आजाएगा stick भी आजाएगा और आपको अपनी CT एक बार select करनी होगी तो आप अपनी CT select कर सकते हैं यहां से CT select करते ही फिर आपको submit का button आएगा आपको यहाँ पर submit करना है submit करते ही आपको लिख के आजाएगा आपका notification registration successfully completed आप इसी तरह अपने powerhouse की रिपोर्ट भी जान सकते हैं कि आपकी downline में कितनी powerhouse खुली हुई है आईए जानते हैं गैले एजुकेशन हब में आपको क्लिक करना है powerhouse registration के अंदर उसमें आपको जाना है powerhouse report में powerhouse report में क्लिक करते ही आपको अपनी downline की सभी powerhouse की detail नजर आ जाएगी यहां पर आप अपनी downline के powerhouse का number नेम और आइडी city और state यह जानकारी प्राप्त कर सकते हैं धन्यवाद